हेलो गाइज, तो कैसे हैं आप सब, I hope कि आप सब अच्छे होंगे और खुश होंगे हेलो गाइज, I am Garima and welcome to my YouTube channel, DG Study Art तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं, लेकिन क्लास स्टार्ट करने से पहले मेरी आप सभी से एक humble request है, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है, तो प्लीज कर लीजे, गाइज, अगर आप भी TGT, PGT, DSSSB या Arts Related किसी भी competitive exam की preparation कर रहे हैं, तो प्लीज हमारे चैनल पर विजिट कीजे इस चैनल पर आपको Indian और Western Art का full course प्री में provide कराये जाएगा और Youth competition का full practice set भी solve कराये जाएगा इस चैनल पर आपको बिल्कुल authentic content प्रोवाइट कराये जाएगा गाइज, इस चैनल पर आज से घटना चक्र की स्रीज शुरू की जा रही है तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस content को देखिए और समझिए क्योंकि इस में से ज़्यादा दर question आने के chances रहते है इस बुक से आपको पेपर में 60 से 70 question देखने को मिल जाते हैं तो चलिए गाइज, class को श्टार्ट करते हैं आज का हमारा topic है घटना चक्र की question answer series तो गाइज, सबसे पहले हम देखेंगे question number one को प्रागितिहासिक कला का अर्थ है फर्ष्ट आधुनिक कला, सेकिंड मध्यकालीन कला, थर्ष्ट सिंदु घाटी सब्भ्यता की कला, फर्ष्ट एतिहासिक काल के पूर की कला फर्ष्ट question का हमारा answer होगा option number D एतिहासिक काल के पूर की कला question number second प्रागितिहासिक चित्रों के संदर्भ में निमलिखित में से कोन सा कथन है सकत्य है A. प्रागितिहासिक चित्रों का मुख्य विशय शिकार रहा B. प्रागितिहासिक चित्र गुफा वासियो द्वारा बिना किसी कला दक्ष्ट के बनाए गए है C. प्रागेती हासिक चित्रों में दमक्ता, लाल, चमकीला, नीला एवं प्रफुल हरारंग भरा गया है D. मानव वे पशु आकर्टियों को बनाने से पहले गुफा की भित्यों पर प्रश्ट भूमी में कहीं कोई रंग की तहर नहीं लगाई गयी है इसका ओप्शन नमबर A, B और D तीनों सही हैं तो इसका हमारा ओप्शन नमबर C गलत हो जाएगा तो सेकिंड कोश्चन का हमारा आंसर है ओप्शन नमबर C कोश्चन नमबर थार्ड फ्रैंको केंटवियन छेत्र किसे कहती हैं इसका अंसर हो का ओप्शन नमबर A, प्रैंको केंटवियन छेत्र इरोपे प्रागेती हासिक चित्रों का प्रमुक केंद्र है इसके अंतरगर्द उत्तरी इसपेन और दच्छिनी फ्रांस छेत्र आते हैं कोशन नमबर 4, प्रैंको केंटवियन छेत्र संबंदित है ओप्शन A, धार्मिक कर्म कांट से ओप्शन नमबर B, प्रागेती हासिक कला से ओप्शन नमबर C, आदिम गीत से ओप्शन नमबर D, मध्यकालिन कला से कोशन नमबर 4 का आंसर है Option नमबर बारत में प्रागेती हासिक कला से Π्रेंको कैंटवियन छेत्र यूरोपय प्रागेती हासिक छेत्र है Question नमबर फाइब भारत में प्रागेती हासिक छेत्र कहां प्राप्त हुए हैं Option number A, मुजफरपूर, Option number B, बिंदकी, Option number C, खुर्जापूर, Option number D, सर्गुजा Question number 5 का आंसर है Option number D, सर्गुजा से Question number 7, प्रागेती हासिक चित्रों की धरातल क्या है Option number A, कपड़ा, Option number B, शिला, Option number C, कागज, Option number D, कैनवास Question number 6 का आंसर है Option number B, सिला Question number 7, प्रागेती हासिक भारते चित्रकला की सत्य पर बनाई गई है Option number A, लकड़ी के पटों पर, Option number B, ब्रक्ष की चालों पर, Option number C, ताड़ पत्रों पर, Option number D, चटानों पर Question number 7 का आंसर है Option number D, चटानों पर Question number 8, प्रागेती हासिक चित्र क्या है Option number A, ग्रंथ चित्र, Option number B, गुहा चित्र, Option number C, कागज पर बने चित्र, Option number D, वस्त्र पर बने चित्र Question number 8 का आंसर है Option number B, गुहा चित्र Question number 9, प्रागेती हासिक सिला चित्रों का विशे क्या था? Option number A, आखेट, Option number B, पशुपक्षी, Option number C, युद, Option number D, उप्युक्त सभी Question number 10, प्रागेती हासिक चित्रों के विशे क्या है Option number A, पशु, Option number B, मानव, Option number C, पक्षी, Option number D, पशु, मानव, पक्षी तीनो Question number 10, का आणसर है Option number D, पशु, मानव, पक्षी, तीनो Question number 11, प्रागेती हासिक चित्रों क्या है? Option number A, ग्रंथ चित्र, Option number B, गुहा चित्र, Option number C, कागज पर बने चित्र, Option number D, वस्त्र पर बने चित्र Question number 11, का आणसर है, Option number B, गुहा चित्र Question number 12, तागेती हासिक काल के चित्रों में सबसे अधिक चित्र किस प्रकार के मिले है? Option number A, पशु के चित्र, Option number B, आखेट के चित्र, Option number C, मनुश्यों के चित्र, Option number D, ओजारों के चित्र Question number 12, का आणसर है, Option number B, आखेट के चित्र Question number 13, प्रागेती हासिक चित्र, प्रधानत्य किस विशे से संबन्दित है? Option number A, धर्म संबन्दी, Option number B, आखेट संबन्दी, Option number C, युध संबन्दी, Option number D, प्रकरती संबन्दी Question number 13, का आणसर है, Option number B, आखेट से Question number 14, प्रागेती हासिक चित्र, सामान्यता, निर्मित किये गए हैं? Option number A, तेल पेश्टल से, Option number B, जलरंग से, Option number C, स्याही से, Option number D, गेरुवे चारकोल से Question number 14, का आणसर है, Option number D, गेरुवे चारकोल से Question number 15, प्रागेती हासिक चित्रकार, रंगों में क्या मिलाते थे? Option number A, गोन, Option number B, जानवरुकी चर्वी, Option number C, गोमूत्र, Option number D, तेल Question number 15, का आणसर है, Option number B, जानवरों की चर्वी Question number 16, में हमें दो कथन दिये गए हैं, और इसमें से हमें सही कथन का चैन करना है Option A, दोनों क्या वे ख्या सही हैं, तथा क्या का सही इसपश्टी करन है Option B, दोनों क्या वे ख्या सही हैं, लेकिन क्या का सही इसपश्टी करन नहीं है Option C. क्य सही है लेकिन खह सत्य है Option D. क्य सत्य है लेकिन खह सही है Question number 16 का सही आंसर है Option number C. क्य सही है लेकिन खह आ सत्य है Question number 17. यूरोप गेती हसीख चित्रों के प्रमुख केंदर कहां पर इस्थित है Option A. Yunnan एवं मेसोपोर्टामिय में Option B. उत्री फ्रांस एवं इंगलेंड में Option C. उत्री स्पेन एवं दच्छिनी फ्रांस में Option D. इटली एवं फ्रांस में Question No. 17 का answer है Option No. C. उत्री स्पेन एवं दच्छिनी फ्रांस में कौशन नमबर 18 ताजलाफरात नदियों के दोआब में पनपी सब्भयता क्या है? ओसन अ मिस्र की सब्भयता، ओसन बी युनान की सब्भयता, ओसन सी मेसोपोटामिय की सब्भयता, ओसन डी पाकिस्तान की सब्भयता Quesion No.18 का आंसर है Option No.C. मैसोपोटामिया की सभ्यता Quesion No.19 मैसोपोटामिया की सभ्यता किस देश की है Option A. पाकिस्तान Option B. इरान Option C. अफ़कानिस्तान Option D. इराक Quesion No.19 का आंसर है D. इराक Quesion No.20 सेलंडर सील का संबन निम्न में से किस कलासे है Option A. मिस्र की कलासे Option B. मैसोपोटामिया की कलासे Option C. भारतिय कलासे Option D. इरान की कलासे Quesion No.20 का आंसर है Option No.B. मैसोपोटामिया की कलासे Quesion No.21 नील नदी की घाटी में पनपी सभ्यता है Option A. सिंधु सभ्यता Option B. चीनी सभ्यता Option C. मिस्र की सभ्यता Option D. मैसोपोटामिय की सभ्यता Question number 20 का आंसर है Option number C. मिस्र की सभ्यता Question number 22 तूतन खामेन का सम्बंध निम्न में से किस देश से रहा A. मैसोपोटामिय B. बगदाद C. इटली D. मिस्र Question number 22 का आंसर है Option number D. मिस्र तूतन खामेन का अर्थ होता है अमूमन की छवी वाला Question number 23 महरानी नैपेर्थिती का सम्बंध निम्न में से किस काल से है Option A. ओल्ड किंग्डम Option B. मिडल किंग्डम Option C. न्यू किंग्डम Option D. मौर्डन किंग्डम Question number 23 का आंसर है Option number C. न्यू किंग्डम Question number 24 Sumerian सभ्यता किस नदी के तड़ पर विक्षित हुई Option number A. नील नदी Option number B. यांगिस्टे नदी Option number C. सिंधू नदी Option number D. यूफ्रेटस नदी Question number 24 का आंसर है Option number D. यूफ्रेटस नदी Question number 25 अमरत्विकी कला किस देश की प्राचिन कला को कहते हैं Option number A. रॉम Option number B. इटिली Option number C. भारत Option number D. मिस्र Question number 25 का आंसर है Option number D. मिस्र Question number 26. इस्टोन हेज अवस्थित है Option number A. ब्रिटानी में Option number B. सेली बस्री के मैदान में Option number D. एडम्स काउंटी में Option number D. पूर्वी दीप सम्हू में Question number 26 का आंसर है Option number A. ब्रिटानी में Question number 27. दुशाला उड़े योगी की मूर्ती किस खुदाई से प्राप्थ हुई है Option number A. रामगर Option number B. हडपा Option number C. मोहन जोदरो Option number D. लोथल Question number 27 का आंसर है Option number C. मोहन जोदरो Question number 28. पशुआकरती युक्त मोहरे कहां पाई गई है Option number A. राजखाट Option number B. सारनात Option number C. नालंदा Option number D. मोहन जोदरो Question number 28 का आंसर है Option number D. मोहन जोदरो थैंक्स गाईज फर वाचिंग माई वीडियो गाईज जो मेरे चैनल को सबसे पहले लाइक और सबस्क्राइब करेगा उन में से पांच लोगों का नाम मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में लूंगी । झालंदा